इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे नेपाल ए वर्सेस कनाडा के बीच जो दोस्तों होगा आज का दिन का मैच। और ये सीरीज जो है ना, ये basically Nepal A versus Canada A का बायलेटरल सीरीज है, जहाँ पे कनाडा अपना इलेवन खिलाएगा, जो प्लेइंग इलेवन है उनका जेन्युइन है, और नेपाल अपना ना सेकंड इलेवन खिलाएगा। इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे, ऑलरेडी एक मैच हो चुका है, उसमें क्या हुआ था वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ध्यान से दोस्तों वीडियो देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल में अगर न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम। क्योंकि देखो अभी ना मैं आपको आ, इसके बाद जो मैच होगा ना वो होगा ओमान डी फिफ्टी का कवरेज मिलेगा आपको, और उसके बाद हमने बी पी एल के कवरेज लाना है। और ऑलमोस्ट आप जब ये वीडियो देख रहे होंगे ना तब तक तीनों मैच का वीडियो लाइव हो जाएगा। इसके साथ हम लोग cricket world cup league two का भी कवरेज लाएंगे, W P L twenty third से स्टार्ट होगा, वो भी मैं कवर करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना जरूरी है, और फ्यूचर के लिए टेलीग्राम जुड़ सकते हो। मैं बहुत ही छोटा बनाऊंगा ये वीडियो, मैं ट्राई कर रहा हूँ। इनफैक्ट दोस्तों मुझे भी बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो पसंद नहीं है, बहुत थक जाता हूँ। देखो इसमें आता हूँ एनालिसिस में, देखो मुलपानी क्रिकेट ग्राउंड दो सौ चालीस एवरेज स्कोर है। ये जो ग्राउंड है ना, इसमें लास्ट मैच में एक चीज़ तो समझ में आ गया फिर से कि नेपाल में हर एक ग्राउंड स्पिनर्स फ्रेंडली होगा। नियर अबाउट कीर्तिपुर जैसा ही हालत है, यहाँ पे जो टीम चेस करेगा वो बेटर करता है हमेशा, और लास्ट मैच में भी किया था। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा चेस के फेवर में बनाना है, बट ये स्पिन फ्रेंडली ही ट्रैक रहेगा, कीप it in mind. सिर्फ इनिशियली पेसर्स को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, कीप it in mind. सिर्फ पहला चार पाँच ओवर थोड़ा बहुत पेसर्स का बॉल घूमेगा, मतलब स्विंग होगा, और उसके बाद से स्पिनर्स को हेल्प होगा। चेजिंग स्लाइटली बेटर है, फर्स्ट इनिंग्स थोड़ा सा हार्ड हो रहा है। सीरीज में एक मैच में एक बार टीम सेकंड ने ही विन किया था, और कनाडा इस मैच को जीतना चाहिए क्योंकि ये टीम स्ट्रांग भी है, क्योंकि नेपाल अपना सेकंड इलेवन खिला रहा है ना। अब आते हैं एनालिसिस में। प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर में एरोन जॉनसन ओपन कराएगा विजय रत्ने के साथ। ये जो बंदा है ना विजय रत्ने, ये विकी कर रहा है, कीप it in mind, ये विकी कर रहा है, हाई चांसेस है, हाई पॉसिबिलिटीज है। ये आपको एक तो विकी से भी पॉइंट्स दे सकता है अगर कुछ मिला तो, प्लस बैटिंग से पॉइंट देगा, सही चॉइस है। दिलप्रीत बाजवा वन डाउन, नवनीत धालीवाल, हर्ष ठाकुर, निखिल दत्ता, साद बिन जफर, कुछ ऐसा होगा। अब यहाँ पे ना इनका ये, ये बंदा है श्रेयस मोहबा, मुझे समझ नहीं आता है ये बैटिंग क्यों नीचे कर रहा है। ये ना बहुत अच्छा प्लेयर है और इसका इस वेन्यू में रिकॉर्ड भी अच्छा है, नेपाल के अगेंस्ट भी हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है। डिफरेंशियल बनेगा bat first, keep it in mind, differential बनेगा वाइल देखो ना बैट फर्स्ट पचास आ सकता है इससे, याद रखना, बाद में मत बोलना मैंने नहीं लिया, क्योंकि देखो इतना नीचे का बैटर को आप हेड टू हेड या फिर स्मॉल लीग में प्रेफर नहीं कर सकते हो, बट ग्रैंड लीग में आप कर सकते हो। अब विकी में एरन जॉनसन, सच बता रहा हूँ आपको, मैंने इसको अब तक ना इस मैच में लिया था, ये फ्लॉप हुआ, ऑनेस्टली बताता हूँ, इसमें लिया था मैंने इसको, फ्लॉप हुआ था, ठीक है। इसमें मैंने इसको नहीं लिया था, इसने हीट हुआ था, और यहाँ पे मेरा ग्रैंड लीग में था, इसमें भी फ्लॉप। ये बंदा मेरा पनौती नंबर वन है, क्या करूंगा मैं इसको फिलहाल नहीं रखूंगा। एक तो लास्ट मैच में ये चेजिंग के टाइम पे फ्लॉप हुआ तो नहीं रखने वाला हूँ। अब देखो इसको ग्रैंड लीग में यूज करना, लॉजिकली सोचोगे तो नेपाल वीक है, स्पेशली नेपाल का पेस अटैक वीक है, ये बंदा प्ले में आ सकता है। Batting second specially first innings में थोड़ा ज़्यादा बॉल नाचता है या फिर स्विंग होता है compare to second innings. Vijay Ratne मेरा मानना है तो स्मॉल लीग के लिए बेटर चॉइस है। स्पेशली दोस्तों मैं प्रेफर करूंगा वाइल देखो ना चेस, वाइल देखो ना बैट ना इनिशियली थोड़ा मुश्किल हो सकता है। ओडीआई में छह मैच में बीस के एवरेज से एक सौ अठारह, लास्ट मैच में सिर्फ पांच बनाया, बट उससे पहले ओडीआई में नेपाल के अगेंस्ट, सीनियर नेपाल के अगेंस्ट बाईस रन बनाया, डोमेस्टिक ओडीआई में चौदह, कई बार बैटिंग नहीं मिला टी ट्वेंटी इसमें। लिस्ट में इसका अट्ठाईस का एवरेज है, डिफेंशियल होगा। दिलप्रीत बाजवा लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया तो इसने अपना औकात दिखा दिया, क्योंकि इससे पहले ओडीआई मैच में इसने तीन ओवर डाला था। डोमेस्टिक में अड़सठ मैच में एक सौ तैंतीस ओवर में पचास विकेट। अभी क्या करूंगा मैं इसको नहीं लूंगा। ग्रैंड लीग में नंबर ऑफ बॉलर देखते हुए ले सकते हो, बट क्लियरली है लास्ट मैच में बॉल नहीं डाला तो बॉल डालने के चांसेस कम है। ये जो बंदा है ना नवनीत धालीवाल आपके लिए अच्छा चॉइस है और ये बेसिकली ओपन करता है और विजीरत ने वन डाउन बैटिंग करता है। लास्ट मैच में धालीवाल बैटिंग नीचे किया था बट अच्छा किया था, लेके चलूंगा दोस्तों, कैप बीसी नहीं बनाऊंगा बट टीम में रख लूंगा इसको, ठीक है। हर्ष ठाकर देखो कोई नहीं कैप्टन बनाने वाला है, मैं तो प्रेफर कर रहा हूँ कि आप बनाओ इसको। इसने ना दोस्तों इसने अच्छा क्रिकेट खेला है नेपाल सीनियर के अगेंस्ट। देखो उनतीस रन है इसका, तीन रन केवल है, बत्तीस रन है। यहाँ पे इसको क्वालिटी बॉलर ज्यादा फेस करने को मिला था। यहाँ पे जो बत्तीस रन दिख रहा है ना आपको, ये जो ये जो बत्तीस दिख रहा है ना, इसमें तो ललित राजवंशी जैसा प्लेयर्स के अगेंस्ट भी दोस्तों इसने अच्छा खेला। तो देखो लास्ट मैच में आउट हो गया था शायद जीरो रन पे, पहला बॉल में आउट हुआ था शादाब आलम के सामने शायद, मोस्ट प्रोबेबली शादाब ही है शायद। तो दोस्तों ये प्लेयर बट अच्छा है, टीम में तो रखोगे, सब रखेगा, अभी रखोगे, उतना डायरेक्ट मत बनो, बट कैप बेसिस को बना सकते हो, अच्छा प्लेयर है। निखिल दत्ता लास्ट मैच में 67 बनाया, उससे पहले पांच ओवर में विकेट लेस। ये बॉलिंग से ना उतना सक्सेसफुल नहीं है, इससे पहले भी दोस्तों ये विकेट लेस ही था। टी ट्वेंटी आई इसमें विकेट निकाला है, बट इसने सीटीएन नेपाल के अगेंस्ट भी बैटिंग से पॉइंट्स दिया, लास्ट मैच में भी बैटिंग से पॉइंट दिया। तो यस एज अ प्लेयर इसको रखना है और कैप बीसी बना सकते हो। स्लाइटली मैं बैट फर्स्ट ज़्यादा प्रेफर करूंगा एज कैप बीसी। ये जो बंदा है ना हर्ष, ये बॉलिंग से ज़्यादा अच्छा है और ये जो निखिल है ना ये बैटिंग से ज़्यादा ज़्यादा अच्छा है। ये सब कुछ इसका तो दोस्तों ये मतलब इसको मतलब ये सबसे सॉलिड ऑप्शन है कैप्टन का लिए, सब बनाएगा कैप्टन, मैं अलग नहीं हूँ और इसी के साथ मैं कैप्टन बनाऊंगा। लास्ट मैच में दस ओवर तीन विकेट तेईस run, bat first bat second any condition captain है। नेपाल सीनियर के अगेंस्ट भी दोस्तों इसने अच्छा क्रिकेट खेला है, बैक बैक करना है इसको। श्रेयस मोवा ने लास्ट मैच में तेईस किया था और not out थे, मैच निकाल के गया। दोस्तों ये प्लेयर ना अच्छा बैटिंग करता है, ये अगर ऊपर खेलता है या फिर ये अगर विकी मेंशन होता तो मैं जरूर लेता। बैट फर्स्ट स्टिल आपको ट्राई करना है इसके साथ। देखो ओडीआई में नेपाल सीनियर के अगेंस्ट पच्चीस चालीस सिर्फ एक मैच में फ्लॉप। ये प्लेयर अच्छा है, बैक कर सकते हो इसका। ओडीआई में बाईस का एवरेज है, तीन मैच में छियासठ रन, लिस्ट में बैटिंग नीचे करता है, अदरवाइज प्लेयर अच्छा है। शाहिद अहमद एज अ प्लेयर मैं रखूंगा, लास्ट मैच में नौ ओवर डाला, उसमें से दो मिडन डाला। मुझे एक बात समझ नहीं आता इससे ओवर क्यों नहीं कंप्लीट कराता है। इनका जो कैप्टन है साद अहमद, कौन, आ, हाँ साद जाफर। डेलन हेलिगर बॉल फर्स्ट ज़्यादा सही है, लास्ट मैच में बॉल फर्स्ट किया था, विकेट मिला था और डेथ में मिला था। कीप it in mind कब मिला था, डेथ में मिला था। ईश्वरजीत सही को कब मिला था विकेट, डेथ में मिला था। दोस्तों ये शुरू में अच्छा बॉल डालते हुए विकेट नहीं निकाला था दोनों ने, डेथ ओवर्स में जाकर विकेट निकाले थे, ठीक है। अपने बॉलिंग हेलिगर, ईश्वरजोत और साद बिन जफर, डेथ में ईश्वरजोत, हेलिगर और शाहिद अहमद जाई। यहाँ पे कुछ प्लेयर बेंच में बैठे हुए, इनमें से ये बंदा अगर आ गया ना, ये बंदा अगर आता है तो इसको ले सकते हो, क्योंकि देखो ओपोनेंट से जो बेस्ट बॉलिंग ऑप्शन था ना, तीन ऑप्शन था, कीप it in mind कौन कौन थे, शाहब आलम, बशीर अहमद और एक बंदे का नाम मैं भूल गया। तो दोस्तों ये जो बंदा है ना सागर ढाकल, तो ये लेफ्टी बैटर है और तीनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। तो क्या है समझ रहे हो ना इक्वेशन, ये आपस में दोस्तों फाइट करेगा, ठीक है। ये दो left handed batter versus left arm orthodox. तो क्रिकेट हिस्ट्री उठा के देखो, लेफ्ट हैंडेड बैटर सबसे अच्छा खेलता है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो ये अच्छा खेल सकता है। उदय भगवान ये विकेट टेकिंग ऑप्शन है, तीन मैच में से तीन बार, एक मैच में तीन विकेट निकाला, दो विकेट लेस। कलीम सना खेलता है तो बाई डिफॉल्ट पिक हो जाएगा। अब आते हैं नेपाल की तरफ, उससे पहले लाइक नहीं किया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना और जुड़ना है टेलीग्राम। नेपाल से ओपन कराएगा अर्जुन कमाल, अरुण अर्जुन कमाल यादव के साथ रशीद खान, विनोद भंडारी। रशीद खान को टीम ने प्रमोट किया था, ये बेसिकली नीचे के प्लेयर है। लास्ट मैच में as top order one down आए थे बैटिंग के लिए और बॉलिंग बैटिंग दोनों से पॉइंट देगा तो सेफ ऑप्शन है। विनोद भंडारी, सुदीप जोरा, थगुना, कुछ ऐसा होगा टीम का बैटिंग ऑर्डर। देखो ऑलराउंडर्स बहुत जरूरी है इस टीम से and left arm orthodox. Arun Kamal इसको कोई नहीं लेने वाला है, डोमेस्टिक में अच्छा रिकॉर्ड है इसका, अंडर नाइनटीन खेल के आ रहा है, प्लेयर अच्छा है, बैक कर सकते हो। मनन यादव सब शायद ले ले, पीएम कप में इसने बत्तीस के एवरेज से रन बनाया, बाईस सत्ताईस पाँच एक सौ पंद्रह पचास, बैक कर सकते हो। लास्ट मैच में पचपन अच्छा किया था, but still I will not go with him, ठीक है, मुझे बॉलर लेना है। रशीद खान को मैं ले लूंगा क्योंकि देखो डिफरेंस देखो ना, दोनों का रन में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, पंद्रह रन का अंतर है, बट इसने छह ओवर डाला, बहुत इंपॉर्टेंट, और बॉल फर्स्ट डेथ में आएगा, कमाल का चॉइस हो जाएगा रशीद खान, ठीक है। टी ट्वेंटी I भी खेल चुका है नेपाल के लिए, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, उतना अच्छा नहीं है। पीएम कप दो हज़ार तेईस चौबीस में नौ मैच में चौदह विकेट। विनोद भंडारी विकी में मिलेगा, पर्सनली मैं इनको प्रेफर नहीं करता। पीएम कप में इसने बहुत अच्छा खेला था, दस मैच में पचास के एवरेज से तीन सौ इक्यावन, बैक कर सकते हो, इसने एक शतक भी किया रिसेंटली, बट आ, इसका मुझे रिकॉर्ड पता है ओडीआई का, सत्रह मैच बीस के एवरेज से दो सौ पचहत्तर, उतना खास ऑप्शन नहीं है। इसकी जगह विजी रत्ने या फिर आप आ, एस मोवा, स्पेशली एस मोवा अगर विकी करता है ना तो मैं उसके साथ चला जाऊंगा, वो बहुत अच्छा प्लेयर है। आ, संदीप जोरा ने पांच ओवर डाला था, कीप it in one, पाँच पाँच से छः ओवर प्लस बैटिंग, और इस टीम का सबसे बेहतरीन एक्सपीरियंस प्लेयर है। ओडीआई में पांच मैच में इंटरनेशनल नेपाल के लिए ग्यारह का एवरेज से छप्पन रन, पीएम कप के सैंतीस मैच में एक सौ पचासी run, if you one try कर सकते हो दोस्तों, not a bad choice. Sudeep Jora का ना मुझे ज़्यादा अच्छा ऑप्शन लगा है मनन या फिर अर्जुन के, क्योंकि सुदीप आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा, जो आपके लिए जरूरी है इस पिच में, स्पिन बॉलिंग थोड़ा सा पार्ट टाइम। थगुना ने पच्चीस बनाया लास्ट मैच में, नौ मैच में छत्तीस के एवरेज से दो सौ चौरासी रन, सिक्सटी एट इकतालीस दो नौ अच्छा था डोमेस्टिक ओडीआई में। पीएम कप में नौ मैच में दो सौ चौरासी ठीक ठाक फॉर्म में था। विवेक यादव ये ना बॉलिंग कम करता है, पीएम कप में देख लो ना दस मैच में सिर्फ सैंतीस ओवर डाला, एक सौ बत्तीस रन, मैं नहीं लेने वाला फिलहाल, बट मैं बशीर को इस बार लूंगा। लास्ट मैच में मुझे मतलब मेरा आफ्टर टॉस ना कुछ एक हो जाता है, ठीक है। टेलीग्राम जुड़ जाना अपडेट के लिए, फ्यूचर अपडेट के लिए, बट ना ट्राई करना कि टीम खुद बनाओ, क्योंकि मैंने इसको बेवजह दोस्तों ड्रॉप किया था और मेरा फिफ्टी फिफ्टी हो गया मैच। प्लेयर अच्छा है, बैक करना है इसको, ठीक है। दस मैच में पीएम कप में सिर्फ चौंतीस ओवर, ये चीज़ ना सोचने लायक है, इसका ओवर कट हुआ था। नंबर ऑफ बॉलर देख लो, लास्ट मैच में टीम के पास शॉर्ट बॉलर था, इधर देखते हैं दोस्तों इस मैच में कितना बॉलर खेलता है, अच्छा ऑप्शन है। प्रतीश जीसी सात ओवर में एक विकेट निकाला, not a bad choice if you want use कर सकते हो, स्पेशली बॉल फर्स्ट डेथ में आएगा। ओडीआई मैच में तीन मैच इक्कीस ओवर में दो विकेट, थोड़े बहुत लोअर ऑर्डर में हिटिंग। शाहब आलम आपके लिए मस्ट भी प्लेयर होगा, दस मैच में दस ओवर में लास्ट मैच में दो विकेट निकाला। सागर ढाकल दस मैच में एक विकेट निकाला। दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स तो मैं जहर पिक को मानता हूँ दोस्तों, दोनों को आप छोड़ ही नहीं सकते हो। Opening bowling Pratish, Rashid, Sagar Dhakal, death में सुदीप जोरा, प्रतीश जीसी, बशीर अहमद, ये कुछ प्लेयर बेंच में बैठे हुए। आ, कोई खेलता है इनमें से हेमंत धामी खेलता है तो बॉल फर्स्ट ले लेना, डेथ में आएगा, पावर प्ले में भी इसको स्विंग मिल सकता है। अब चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम में, लाइक नहीं किया तो लाइक करना है, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और जुड़ना है Telegram Channel. गाइस फिलहाल जो मेरा ड्रीम इलेवन का टीम रहेगा ना, विकी में विनोद, एस मोवा, विजय रत्ने, तीनों में से किसी को भी ले लो। नवदीप धलीवाल को ले लिया मैंने और फिलहाल मैं सबसे पहले यहाँ से लूंगा ठाकर, साद बिन जाफर, मैं लूंगा प्रतीश जीसी, बॉल फर्स्ट ज़्यादा सही है, बॉल सेकंड उतना नहीं है। बी अहमद लूंगा अपनी टीम में। यहाँ से शाहब आलम लेना जरूरी है, साद अहमद जाए मस्ट पिक है। यहाँ से दोस्तों हमें लेना है Nikhil Dutta, must pick players को पहले ले, लेता हूँ। और सागर ढाकल है, रशीद खान है। अब दो ऑप्शन हमारे पास और बचे हुए हैं, इनमें से एक विकी तो लेना पड़ेगा, एक प्लेयर यहाँ से लेना पड़ेगा। देखो ईश्वरजोत और डिलन हेलेगर में से ना आ, मैं थोड़ा सा मानता हूँ ईश्वरजोत सोही ना, ये बंदा मतलब कुछ कर लेगा, ऐसा वाला प्लेयर है, मतलब ये विकेट निकाल सकता है, ठीक है, मतलब गंदा बॉल में भी विकेट निकाल सकता है और पेस है थोड़ा सा, तो ये डरा लेता है। तो यहाँ से हमें एक और प्लेयर अभी भी लेना है। तो नेपाल अगर बॉल फर्स्ट होता है ना तो आप आ, इसको ईश्वरजोत सही की जगह ना आप यहाँ से ना प्रति जीसी को भी ऐड कर सकते हो, नेपाल अगर बॉल फर्स्ट होता है। अगर कनाडा बॉल फर्स्ट हुआ तो आईसो ही ज़्यादा सही होगा, इवन डिलन हेलिगर को भी ऐड कर सकते हो। विकी में दोस्तों अगर देखो फिर से अगर तीनों खेलता है सेम ऑडिशन से तो ये बंदा ना ओपन करेगा, तो ये ले सकते हो। अगर विजयरत्न नहीं खेलता है तो मोवा अच्छा हो जाएगा क्योंकि डेथ करेगा। अदरवाइज आपको अगर सेफ जाना है विनोद भंडारी नहीं डेथ करेगा, मतलब विकी करेगा। अगर आपको सेफ जाना है तो विनोद भंडारी भी जा सकते हो। ये कंप्लीटली कॉल आपके ऊपर है, थोड़ा सा टॉस देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा टीम कॉम्बिनेशन और उसके बाद इसको लेना है। लास्ट मैच में दोस्तों देखोगे तो इसने आ, कुछ पाँच रन बनाया था, एक बाउंड्री था इसका, यस ऐसा कुछ है और ठीक ठाक है, बट यहाँ पे तीनों ठीक ठाक है, मतलब मस्ट भी कोई नहीं है। फिलहाल चलो विनोद के साथ जा रहा हूँ। फिलहाल ये रहेगा कवरेज और जो कैप्टन वाइस कैप्टन बनेंगे ना इस मैच में, साद बिन जफर सबका कैप्टन बनेगा, मेरा भी बनेगा। फिलहाल मैं बशीर अहमद के साथ जा रहा हूँ, स्पेशली अगर टीम ने एक बॉलर इंट्रोड्यूस नहीं किया, अगर एक बॉलर और डाल दिया तो बशीर को बिना कैप जाना, इसने रिसेंटली बॉलिंग कम कराया तो इसका ओवर कट हो सकता है। बट लास्ट मैच में ना इनके पास बॉलर कम था, फिफ्थ बॉलर था प्रतीश जीसी और सिक्स बॉलर था सुदीप जोरा, तो उस कंडीशन में इसने ओवर ज़्यादा कराया था। फिलहाल ये रहेगा कवरेज इस मैच के साथ। अगले मैचेस के कवरेज अपने डेमो टीम शेयर होगा टेलीग्राम पे, जुड़ना है आपको टेलीग्राम, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे।